REET 2021 26 सितंबर को है राजस्थान रीट परीक्षा। जाने कब आएगा एडमिट कार्ड। इस भर्ती के जरिए राजस्थान में करीब इकतीस हजार शिक्षकों के पदों पर की जाएंगी। भर्ती के लिए लगभग 16 लाख अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो 10 सितंबर तक परीक्षा के लिए एडमिट कार्ड जारी कर दिया जाएगा। एडमिट कार्ड जारी होने के बाद अभ्यर्थी वेबसाइट से डाउनलोड कर सकेंगे। राजस्थान बोर्ड की तरफ से शिक्षक भर्ती परीक्षा रीट 26 सितंबर को आयोजित की जाएगी। इससे पहले यह परीक्षा 20 जून को आयोजित की जानी थी, लेकिन कोरोना वायरस संक्रमण के चलते इस परीक्षा को स्थगित कर दिया गया था। ऐसे में छात्र एडमिट कार्ड का इंतजार कर रहे हैं। वहीं अभ्यर्थियों को सलाह है कि वे एडमिट कार्ड जारी होने के बाद नाम, पता, माता-पिता का नाम आदि चेक कर लें और अगर उसमें कोई गलती हो तो उसे सही करवा लें। ऐसे डाउनलोड कर सकेंगे एडमिट कार्ड। एक, सबसे पहले ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएं। दो, ऑफिशियल वेबसाइट पर जाने के बाद एडमिट कार्ड लिंक पर क्लिक करें। तीन, अपना पर्सनल डिटेल्स इंटर कर सबमिट करें। चार, एडमिट कार्ड आपके सामने होगा। पाँच, एडमिट कार्ड की एक प्रति डाउनलोड कर अपने पास रख लें, क्योंकि भविष्य में इसकी जरूरत पड़ेगी। इस वीडियो पर अपनी राय कमेंट में जरूर प्रस्तुत करें। शिक्षक भर्ती से संबंधित बेहतरीन तैयारी के लिए आप दीपक हिमांशु सर के वीडियो को यूट्यूब पर सर्च करके पढ़ सकते हैं और उनके द्वारा लिखे किताबों को अमेजॉन या फ्लिपकार्ट से खरीद सकते हैं। फ्री मटेरियल के लिए वाईओपी एजुकेशन ऐप डाउनलोड कर सकते हैं या योर ऑनलाइन पार्टनर के टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हैं। लगातार अपडेट पाने के लिए आपके अपने चैनल योर ऑनलाइन पार्टनर को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं। वीडियो पसंद आने पर लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।